Hello friends, study with Krishna channel में एक बार आपका फिर स्वागत है और मैं हूं कृष्णा यादव। जो प्रतियोगी परीक्षाओं की सीरियसली तैयारी कर रहे हैं अभ्यर्थी, अगर वो हमारा वीडियो देख रहे हैं तो बिल्कुल सही जगह पर हैं आप। हमारा वीडियो 30 से 40 मिनट तक लंबा हो सकता है, लेकिन चूंकि परीक्षाओं का दृष्टिकोण बदल गया है, अब एग्जामिनर परीक्षाओं में ऐसे प्रश्न नहीं रख रहा है जो सिर्फ फैक्ट बेस हों, साथ में कॉन्सेप्ट बेस चीज़ों को जोड़ा जा रहा है ताकि अभ्यर्थियों की समझ की परख अच्छी तरीके से की जा सके। तो हम अपने इस क्लास में टॉपिक पे फैक्ट का भी ध्यान रखेंगे और साथ में कॉन्सेप्ट को भी गहनता से समझते चलेंगे, ताकि अगर आप IAS और PCS जैसी परीक्षाओं में भी बैठ रहे हैं तो वहाँ पर रिटन एग्जाम में आप कॉन्सेप्ट के साथ आंसर राइटिंग कर सकें। तो आज इस क्लास का हमारा टॉपिक है चट्टान। चट्टान टॉपिक को देखने से पहले आपने प्लेट टेक्टोनिक्स और ज्वालामुखी क्रियाओं को अच्छी तरीके से आशा है समझ लिया होगा, तो आज चट्टान को आप बहुत अच्छी तरीके से समझ सकेंगे। चट्टान क्या है? सबसे पहले तो हमारा प्रश्न यही बनता है कि चट्टान किसको कहते हैं। ज़्यादातर आप ये समझ रहे होंगे कि जो कठोर कोई पार्ट हो धरातल पे उसको चट्टान कहा जाता है, तो आपका सोचना बिल्कुल सही है, कठोर पार्ट को भी चट्टान कहते हैं, लेकिन जो सॉफ्ट और मुलायम चीज़ें, मुलायम पदार्थ भी हैं इस धरातल पे, वो भी चट्टान की ही श्रेणी में आते हैं। तो चट्टान को हम सिंपल लैंग्वेज में क्या कहेंगे? हमारे धरातल पे या हमारे क्रस्ट पे जो भी कठोर या मुलायम पदार्थ उपस्थित है उसको चट्टान कहा जाता है, और चट्टान से ही हमारी इस क्रस्ट का निर्माण हुआ है। तो ये इसकी परिभाषा हो जाएगी। चट्टान क्या है? हमारे धरातल या हमारी क्रस्ट पे जो भी कठोर और मुलायम पदार्थ हैं जिनसे इस क्रस्ट का निर्माण हुआ है वो है चट्टान। चट्टान में कौन-कौन से तत्व पाए जाते हैं, ये बनता है हमारा सबसे पहला प्रश्न, जो कि ऑब्जेक्टिव में भी पूछा जाता है और बड़ी और विभिन्न प्रतियोगी परीक्षाओं में बहुत सारे क्वेश्चन पूछे गए हैं। तो चट्टान में कौन-कौन से तत्व पाए जाते हैं वो हम देख लेते हैं। सर्वाधिक मात्रा में होता है ऑक्सीजन। ऑक्सीजन लगभग 46% होता है, लगभग छियालीस पॉइंट फाइव सिक्स के आसपास होता है, लगभग में है 46% ऑक्सीजन। कभी-कभी क्वेश्चन इस तरह से आता है कि हमारे क्रस्ट में सर्वाधिक मात्रा में कौन सा तत्व उपस्थित है, तो वहां पे अक्सर जो अभ्यर्थी हैं वो सिलिका सोचते हैं, क्योंकि इंटीरियर ऑफ द अर्थ में आपने पढ़ा था कि जो सियाल है, पृथ्वी की तीन परत में सबसे ऊपरी जो परत होती है उसको सियाल कहा जाता है। सियाल का मतलब है कि क्रस्ट में सिलिका और एल्युमिनियम की अधिकता है। तो वहां से एक कंफ्यूजन स्टूडेंट्स ले आते हैं कि क्रस्ट में अगर क्वेश्चन आता है कि हमारे क्रस्ट में सबसे ज़्यादा मात्रा में कौन सा तत्व है, तो सिलिका वहां पे कंफ्यूज कर जाते हैं। लेकिन ऑक्सीजन सर्वाधिक मात्रा में है और ऑक्सीजन के बाद जो दूसरा तत्व है वो है सिलिका।
सिलिका है 27% लगभग। पहले नंबर पे कौन सा रहेगा? ऑक्सीजन। दूसरे नंबर पे रहेगा सिलिका और तीसरे नंबर पे रहेगा एल्यूमिनियम। सिलिका होता है एस आई, एल्युमिनियम होता है ए एल, और ये कितना होता है? एल्युमिनियम लगभग 8%। ये सभी आंकड़े लगभग में हैं, कुछ दशमलव के साथ हैं, उतना ज़्यादा गहनता से नहीं पूछा जाएगा, लगभग 8% है। और चौथे नंबर पे जो हमारा तत्व होता है वो है आयरन। आयरन है लगभग 5%, लगभग 5% आयरन होता है। आयरन के बाद जो सर्वाधिक मात्रा में तत्व उपस्थित है वो है कैल्शियम। कैल्शियम लगभग 3.5%। अब आगे आपको प्रतिशत याद रखने की जरूरत नहीं है, इतना डिटेल में नहीं पूछा जाएगा। आप याद रखें ऑक्सीजन सर्वाधिक मात्रा में है, silica, aluminium, iron, calcium. Calcium के बाद में है सोडियम, पोटेशियम, मैग्नीशियम। ये 8 तत्व जो हैं वो सबसे प्रमुख रूप से हमारी क्रस्ट में पाए जाते हैं। कैल्शियम मतलब सी ए, आयरन होता है एफ ई, सोडियम होता है एन ए, पोटेशियम होता है के और मैग्नीशियम होता है एम जी। तो ये 8 प्रमुख रूप से जो तत्व हैं वो हमारे चट्टान में उपस्थित होते हैं। यहाँ पे क्रस्ट की बात हम कर रहे हैं, क्रस्ट पे ही चट्टानें जो हैं वहाँ पे ऑक्सीजन सर्वाधिक मात्रा में है 46%। अब यहाँ पे हम देखते हैं जो खनिज पदार्थ हैं वो क्या होते हैं। चट्टानों का निर्माण जो है वो खनिज पदार्थों से होता है। तत्व जो होते हैं इन्हीं तत्वों से खनिज पदार्थों का निर्माण होता है। चट्टान है, चट्टान का निर्माण किस चीज से हुआ है? खनिज पदार्थों से हुआ है। और खनिज पदार्थों का निर्माण किस चीज से हुआ है? इन तत्वों से हुआ है। तो खनिज पदार्थ क्या है? चट्टान का निर्माण किस चीज से हुआ है? खनिज। चट्टान जो होता है वो खनिज पदार्थ से बनी हुई है। और खनिज पदार्थ क्या है? इन्हीं तत्वों से निर्मित होते हैं खनिज पदार्थ। इन तत्वों से कैसे निर्मित होते हैं? इनके ऑक्साइड होते हैं। ऑक्साइड यानी ये ऑक्सीजन के साथ मिलकर के कुछ खनिज बनाएंगे और सिलिकेट होंगे, सिलिकेट होंगे और कार्बोनेट होंगे।
ऑक्साइड, सिलिकेट, कार्बोनेट, इन सब तत्वों के ऑक्साइड, सिलिकेट और कार्बोनेट वो क्या कहलाते हैं? खनिज पदार्थ कहलाते हैं। और उन्हीं खनिज पदार्थों से क्या बनता है? चट्टान। तो अब चट्टान को अगर हम थोड़ा सा और साइंटिफिक परिभाषा देना चाहें तो कह सकते हैं कि विभिन्न खनिज पदार्थों से निर्मित होती है चट्टान। और चट्टान कठोर भी हो सकती है और मुलायम भी हो सकती है। जिस धरातल पे हम खड़े हैं ये समस्त धरातल चट्टान है। समुद्र के नीचे भी चट्टान है। हमारे बिल्डिंग्स, खेत, बाग बगीचे, हर चीज़ के नीचे जो धरातल बिछा हुआ है उसे चट्टान कहेंगे। अब यहाँ पे एक प्रश्न उठता है कि फिर मिट्टी क्या है? मिट्टी और चट्टान में क्या अंतर है? कि हम यहाँ पे जो खड़े हैं इसके नीचे तो मिट्टी है, हम चट्टान किसे कहेंगे, मिट्टी किसे कहेंगे? तो मिट्टी भी चट्टान का ही एक रूप है। मिट्टी क्या है? मिट्टी चट्टान का ही एक रूप है। वो चट्टान जो वनस्पति को धारण करने योग्य हो जाती है उसे हम मिट्टी कह देते हैं। जैसे कि कहीं पे कोई कठोर पर्वत का पत्थर पड़ा हुआ है, ये इस पे कोई वनस्पति नहीं उग पा रही है तो इसे हम पत्थर कहते हैं। चट्टान ये भी है। जब यही पत्थर टूट जाता है, चटक जाता है, विभिन्न प्रक्रियाओं के फलस्वरूप टूट फूट करके ये मुलायम हो जाता है। ऊपर का जो चट्टान है वो टूट करके मुलायम छोटे छोटे कणों में तब्दील हो जाता है। फिर वो वनस्पति को धारण करने योग्य हो जाता है, उस पर पेड़ पौधे उगने लगते हैं। तब उस लेयर को जो वनस्पति को धारण कर लेती है चट्टान की वो लेयर, उसे कहा जाता है मिट्टी। मिट्टी भी एक चट्टान ही है। तो यहाँ पर हमने ये देख लिया चट्टान क्या है, चट्टान के कौन-कौन से तत्व प्रमुख रूप से पाए जाते हैं और खनिज किसे कहते हैं। इन्हीं तत्वों के बहुत सारे तत्व हैं, आठ प्रमुख रूप से तत्व हैं, उनको मैंने बताया। बाकी जो अन्य तत्व हैं वो कम मात्रा में पाए जाते हैं, उतना डिटेल में भूगोल में आपको पढ़ने की जरूरत नहीं पड़ेगी। तो इन तत्वों के ऑक्साइड बन जाते हैं, सिलिकेट बन जाते हैं, कार्बोनेट बन जाते हैं, उनको कहा जाता है खनिज पदार्थ। और उन्हीं खनिज पदार्थों से चट्टान का निर्माण होता है। तो क्या एक दो उदाहरण आपको खनिज पदार्थ के याद हैं कि खनिज पदार्थों के कोई एक दो नाम बताइए। जैसे कि उदाहरण के लिए अभ्रक। अभ्रक क्या है? अभ्रक खनिज पदार्थ है। और हेमेटाइट, हेमेटाइट, मैग्नेटाइट और फेल्सपर, ये सभी क्या हैं? ये सब खनिज पदार्थों के उदाहरण हैं। जैसे कि फेल्सपार, अभ्रक यानी माइका, हेमेटाइट, मैग्नेटाइट, इस तरह बहुत सारे खनिज होते हैं और उन्हीं खनिजों से निर्माण होता है चट्टान का। तो ये चट्टान का इतना संगठन है। इसके बाद हम ये जानते हैं कि चट्टान जो है कैसे बनी, इसका निर्माण कैसे हुआ, उस आधार पे कितने प्रकार की चट्टानें होती हैं। देखिए, अगर आप रटना चाहते हैं तो आप किसी भी किताब से रट सकते हैं, लेकिन अगर आप एक बार किसी कॉन्सेप्ट को विधिवत समझ लेंगे तो आपको रटने की जरूरत नहीं पड़ेगी। जैसे ही क्वेश्चन एग्जाम में आपके सामने आएगा वैसे ही आपका कॉन्सेप्ट तुरंत क्लिक हो जाएगा दिमाग में और आपको आंसर वहाँ पे समझ में आ जाएगा। तो ये चीज़ आप यहाँ पे देख लीजिए, ऑक्सीजन सर्वाधिक मात्रा में होती है। यहाँ पे क्वेश्चन जो होता है वो कंफ्यूजिंग हो जाता है क्योंकि हमारे वातावरण में जो है सर्वाधिक मात्रा में नाइट्रोजन होती है। वायुमंडल में क्या है? वायुमंडल में सर्वाधिक मात्रा में क्या है? नाइट्रोजन। वो अक्सर याद रहता है क्योंकि वो बहुत प्रचलित फैक्ट है। जब क्वेश्चन इस तरह से आ जाएगा कि हमारे धरातल में, हमारे क्रस्ट में सर्वाधिक मात्रा में कौन सा तत्व होगा और पहले नंबर पे ही ऑप्शन वहां पे नाइट्रोजन लिखा होगा, तो तुरंत वहां पे दिमाग जो होता है वो तुरंत उसी फैक्ट को पकड़ता है जो ज्यादातर आप रिवाइज किए होते हैं। नाइट्रोजन आपको याद है कि सबसे ज्यादा नाइट्रोजन है, सेकंड नंबर पे ऑक्सीजन है वायुमंडल में। तो आप देखोगे कि ऑक्सीजन उसमें लिखा रहेगा, लेकिन आप सोचोगे कि ऑक्सीजन तो सेकंड नंबर पे है, पहले नंबर पे तो नाइट्रोजन है, लेकिन वो हमारे वायु का संगठन है, ये हमारे क्रस्ट का यानी हमारी चट्टान का संगठन है। तो यहाँ पे सर्वाधिक मात्रा में ऑक्सीजन है, ये आप बिल्कुल जहन में रख लीजिएगा। ये क्वेश्चन बहुत बार पूछा भी गया है और अक्सर इसी प्रकार के प्रश्न पूछे भी जाते हैं। लेकिन अब एग्जाम का दृष्टिकोण थोड़ा सा बदल गया है और सिर्फ ऐसे विकल्प नहीं रखे जाते हैं जो फैक्ट बेस हों। अब विकल्पों में कुछ कॉन्सेप्ट बेस विकल्प भी साथ में जोड़ दिए जाते हैं ताकि ये जाना जा सके कि अभ्यर्थी की समझ कहाँ तक है, कितनी गहराई तक है। तो आशा है इस क्लास से आपको दोनों चीज़ें प्राप्त हो जाएंगी। तो हम देख लेते हैं चट्टानों का निर्माण कैसे हुआ। तो प्रश्न ये बनता है कैसे बनी चट्टान। तो पृथ्वी का निर्माण कैसे हुआ था? सबसे पहले पृथ्वी एक रक्त तप्त आग के गोले के समान थी और इस पे लावा जो है वो गर्म लावा उबल रहा था। वही लावा ठंडा हुआ और पृथ्वी के चारों तरफ एक पपड़ी का निर्माण हुआ। इस तरह से चारों तरफ एक पपड़ी, जैसे कि कोई गर्म पदार्थ ठंडा होगा तो उसके ऊपर का जो एरिया है वो पहले ठंडा हो जाएगा, एक पपड़ी बन जाएगी, परत बन जाएगी। उसी पपड़ी को क्रस्ट कहा जाता है। तो ये जो पपड़ी है वो सबसे पहले बनी थी लावा से।
तो लावा, तो हम ये कह सकते हैं कि चट्टान का निर्माण लावा से हुआ है। क्या इतना कहना काफी होगा कि चट्टान का निर्माण लावा से हुआ है? आज हम इस धरातल पे जो चट्टानें देखते हैं, क्या ये सभी डायरेक्ट लावा से बनी हैं? अगर हम इनडायरेक्टली बात करें तो हाँ, सभी चट्टानें, जितनी भी धरातल पे चट्टानें हैं वो या जो भी पदार्थ हैं वो सब कुछ प्राथमिक रूप से लावा से निर्मित हुआ है, क्योंकि सबसे पहले पृथ्वी पर लावा ही उपस्थित था, उसी लावा से सभी चट्टानें बनी हैं। लेकिन वर्तमान में तमाम प्रकार की चट्टानें निर्मित हो गई हैं और वो इनडायरेक्ट रूप से तो सभी लावा से ही बनी हैं, लेकिन वो किसी न किसी अन्य प्रोसेस से गुजर करके अन्य चट्टानों में तब्दील हुई हैं। तो उस आधार पे हम चट्टान को तीन वर्गों में विभाजित करते हैं, तीन इसके भाग हैं। तो हमारा टॉपिक हो जाएगा चट्टान के प्रकार। कितनी प्रकार के हैं? तीन प्रकार की। कौन कौन सी? सबसे पहला जो हमारा प्रकार है वो है आग्नेय या Ignious. आग्नेय चट्टान या Ignious चट्टान। आग्नेय चट्टान यानी आग से निर्मित, जहां की बात हम कर रहे थे अभी, यानी प्राथमिक चट्टान है। सबसे पहले पृथ्वी जब ठंडी हुई तो लावा से जो चट्टानें बनी उनको कहा गया आग्नेय चट्टान। फिर क्या हुआ, दूसरी जो इसी आग्नेय चट्टान के ऊपर जब कोई चट्टान निर्मित हो जाएगी, अच्छा एक क्वेश्चन यहाँ पे और बताएं, आग्नेय चट्टानें हमने बताया कि जब पृथ्वी ठंडी हुई तो सबसे पहले लावा से जो चट्टानें बनी वो आग्नेय चट्टानें हो गई। तो क्या आज आग्नेय चट्टानें बन रही हैं या नहीं बन रही हैं? इस प्रश्न का जवाब दीजिए। अगर आप पीछे के सभी क्वेश्चंस, पीछे के सभी क्लासेस ध्यानपूर्वक पढ़ रहे हैं तो ज्वालामुखी और प्लेट टेक्टोनिक्स के chapter में आपने पढ़ा होगा कि आज भी प्लेट विवर्तनिकी के फलस्वरूप, ज्वालामुखी क्रियाओं के फलस्वरूप लावा जो है वो अंदर से, पृथ्वी के अंदर से, एस्थेनोस्फीयर से धरातल पे आता रहता है। ज्वालामुखी के माध्यम से आता है, कटक के रूप में आता है, जहां अपसरी अपसरण की क्रियाएं हो रही हैं, प्लेटों के बीच में दूरी बढ़ रही है, वहां भी लावा निकलता रहता है। तो ये लावा जो बाहर आता है या पृथ्वी के धरातल के नीचे हमने ज्वालामुखी स्थल रूप वाले क्लास में पढ़ा था, वहां जम जाता है। इसका मतलब है कि आज भी आग्नेय चट्टानों का निर्माण हो रहा है, आज भी आग्नेय चट्टानों का निर्माण हो रहा है। आपको इतना याद रखना है कि लावा से निर्मित जो चट्टानें होती हैं वो आग्नेय चट्टानें होती हैं। दूसरी चीज, जब आग्नेय चट्टान बन जाएगी तो इसके ऊपर जो है वो बाह्य बल काम करना शुरू कर देंगे, ताप, वायु, जल, ये सब जो बाहरी बल हैं इसका घर्षण करना शुरू कर देंगे, इसका अपक्षय, अपरदन करना शुरू कर देंगे। अपक्षय क्या है और अपरदन क्या है? कोई चट्टान है वो वहीं पे टूट जाती है, उस पर रासायनिक क्रियाएं होती हैं, जीव जंतु चलते हैं यानी यांत्रिक क्रियाएं होती हैं, रासायनिक क्रियाएं होती हैं, जल की क्रियाएं होती हैं, ताप धूप निकलती है, वो गर्म होके फैल जाती है, उसके बाद रात होती है, वो ठंडी होती है, फिर सिकुड़ जाती है, बार बार फैलने, बार बार सिकुड़ने, इन सब तमाम क्रियाओं के फलस्वरूप क्या होता है, चट्टान टूटती फूटती रहती है। इसको क्या कहते हैं? अपक्षय। इसको अपक्षय कहा जाता है। और फिर इसके ऊपर से पानी बरसा या हवा चली तो ये सब टूटी फूटी चट्टान के टुकड़े क्या होते हैं, बह करके दूसरे स्थान पे आते हैं, वहां जम जाते हैं, या तो वहीं पे पड़े रहेंगे या दूसरे स्थान पे आके जम जाएंगे। तो जब किसी चट्टान के टूटे हुए टुकड़े यानी टूटी हुई चट्टान जल द्वारा, वायु द्वारा या अन्य किसी माध्यम से हट करके दूसरी जगह पर आकर के जम जाती है तो उसे कहते हैं अवसादी चट्टान। अवसादी चट्टान या परतदार चट्टान। अभी हम इन, इन सभी के विषय में डिटेल में पढ़ेंगे, इनके गुण धर्म पूछे जाते हैं, वो सब पढ़ेंगे। अभी आप सिर्फ समझ लीजिए कि कैसे बनी चट्टान। अवसादी चट्टान मूल चट्टान नहीं है, प्राथमिक चट्टान नहीं है, ये द्वितीयक चट्टान है। ये आग्नेय चट्टानों के अपक्षय और अपरदन, ये यहां से यहां आ गया, इसको क्या कहेंगे? अपरदन, इरोजन, इससे बन गई अवसादी चट्टान। तीसरी होती है रूपांतरित या कायांतरित, जिनकी काया बदल जाए, रूप बदल जाए। नाम से ही जाहिर है कि ये कोई पहले चट्टान रही होगी और उसकी रूप या काया रूपांतरित हो गई, यानी इनको कहते हैं metamorphic. Metamorphic, रूप इनका बदल गया। पहले से कोई चट्टान रही हो, जैसे अवसादी रही हो या आग्नेय रही हो, उसका रूप चेंज हो जाए तो रूप कैसे चेंज हो जाएगा? उसके ऊपर कोई रासायनिक ताप या दाब का कोई एक्शन होगा ना। किसी भी चट्टान के ऊपर जब दबाव बढ़ाया जाएगा तो उसकी डेंसिटी में परिवर्तन होगा, वहां पे टेम्परेचर में परिवर्तन होगा, जिससे अंदर क्या होगा, हमने बताया चट्टान में विभिन्न खनिज हैं, अनेक तत्व हैं।
तत्व जो होते हैं अलग अलग दाब पे, अलग अलग ताप पे वो विभिन्न क्रियाएं करते हैं, आपस में उनकी केमिकल रिएक्शंस स्टार्ट हो जाती हैं। तो जब ताप बढ़ेगा, दाब बढ़ेगा, कंडीशंस घटेंगी बढ़ेंगी, तो वहाँ पे उन तत्वों के मध्य में रिएक्शंस स्टार्ट हो जाएंगे और नए खनिज, नए प्रकार के तत्वों का निर्माण हो जाएगा, जिससे उस चट्टान का पूरी तरीके से रूप गुण भी बदल जाएगा और वो एक नए प्रकार की चट्टान बन जाएगी। तो उसको क्या कहेंगे? रूपांतरित, यानी रूप बदल गया है। तो तीन प्रकार के हमने देखे चट्टान। सबसे पहले प्राथमिक है आग्नेय, जो लावा से निर्मित हुई, आज भी बन रही हैं। दूसरी अवसादी, यानी आग्नेय चट्टानों के टूटने फूटने और उनके अलग जगह पर जाकर के जम जाने से अवसादी चट्टानें बनी। और तीसरी प्रकार की तृतीयक चट्टानें, जो किसी पुरानी चट्टान का रूप बदल करके जो नई चट्टान बनी उसे रूपांतरित या कायांतरित चट्टान कहा जाता है। तो अब चलिए हम एक एक चट्टान के विषय में जान लेते हैं डिटेल में। सबसे पहले हम ले रहे हैं आग्नेय चट्टान को। देखिए, जो स्टूडेंट सीरियस हैं वो थोड़े बहुत नोट्स भी बनाते चलें, थोड़ा बहुत पॉइंट्स को जो मैं बताता हूँ डिटेल्स में वो अपनी भाषा में लिख लें। देखिए, अपनी भाषा में जो आप लिखेंगे वही आपको रिवाइज करने में आसान रहेगा और वही आप आपके दिमाग में बैठेगा भी। आप लिखे लिखाए नोट्स, ऐसे तो बाजार में बहुत सारी किताबें बिक रही हैं, आप किताब लाके पढ़ सकते हैं, लेकिन वो चीज़ें आपको ज़्यादा जल्दी याद क्यों नहीं होती हैं? क्योंकि उनका फॉर्मेशन आपके दिमाग ने नहीं किया है। तो आप अपने अनुसार थोड़ा बहुत नोट्स भी बनाते चलें। बाकी मैं प्रयास करूंगा कि जैसे ही मैं एक इसका पूरा यूनिट ख़त्म करूं भूगोल का एक, तो मैं उसके नोट्स जो है पीडीएफ के रूप में आपको प्रोवाइड करा दूंगा, जिससे आपको आसानी रहेगी। जो मैं लेक्चर्स में बताता हूं बिल्कुल सेम टू सेम वैसे ही नोट्स आपको मिल जाएंगे, लेकिन उसके लिए थोड़ा सा आपको इंतज़ार करना होगा। जब यूनिट कंप्लीट हो जाएगी तब उसके नोट्स आपको पीडीएफ के रूप में मिल जाएंगे। आग्नेय चट्टान क्या है? आग्नेय चट्टान, देखिए यहाँ पे मैं एक एक करके इनके गुण नोट कर रहा हूँ। पहली चीज है ये प्राथमिक चट्टानें हैं। क्या है? प्राथमिक चट्टान। ऐसे ही शॉर्टकट में आप भी नोट कर लिया करें। प्राथमिक चट्टान क्यों है प्राथमिक चट्टान? क्योंकि सबसे पहले इनका निर्माण हुआ था किस चीज से? लावा निर्मित है, ये लावा निर्मित हैं। अब एक प्रश्न आपसे मैं करना चाहता हूं कि जो चट्टान लावा से निर्मित होगी, आग्नेय चट्टान, क्या उसमें जीवाश्म पाए जाएंगे?
क्या उसमें जीवाश्म होंगे? अगर इस तर्क से सोचें कि जब पृथ्वी ठंडी हुई थी उसमें वहाँ पे जीव जंतु वनस्पति थी ही नहीं, तो उन चट्टानों में जीवाश्म कैसे होंगे? तो ठीक है, ये भी बात ठीक है, लेकिन आज भी तो नई चट्टानों का निर्माण हो रहा है आग्नेय ज्वालामुखी की क्रिया के फलस्वरूप, तो क्या आज उसमें जीवाश्म नहीं हो सकते हैं? नहीं होंगे, क्योंकि वो इतना गर्म लावा होता है। पहली चीज तो वो धरती के अंदर से निकलता है, वहाँ पे कोई भी जीव या जंतु या वनस्पति नहीं है, तो इसलिए उस लावा के अंदर कोई भी अवशेष नहीं होंगे। दूसरी चीज, जब वो पृथ्वी पर आता है तो अगर उसके संपर्क में कोई जीव जंतु वनस्पति आता है तो उसको वो जला देता है, बिल्कुल नष्ट कर देता है, क्योंकि उसका टेम्परेचर बहुत ज़्यादा होता है। तो आग्नेय चट्टानों के अंदर प्रश्न ये पूछा भी जाता है बहुत बार, आग्नेय चट्टानों के अंदर जीवाश्म नहीं पाए जाएंगे। बिल्कुल कभी भी आप इसको यस में उत्तर नहीं लगाएंगे, जीवाश्म नहीं पाए जाएंगे। चौथी चीज, परत, परतें, लेयर्स नहीं होंगी। मैंने पीछे भी क्लास में आपको बताया था, आग्नेय चट्टानें जो होंगी उनमें लेयर्स नहीं होंगी, क्योंकि लावा जो है वो बहुत मोटे रूप में फैलेगा, निकलेगा और वो सब ठंडा होकर के एक ही रूप में चट्टान बना देगा। ये निकला और इस तरह मोटा मोटा बिछ गया और ये पूरा सूख गया, ये चट्टान बन गई। ऐसा नहीं होगा कि इसमें ये एक लेयर, फिर दूसरी लेयर, फिर तीसरी लेयर, चौथी लेयर, ये परतदार नहीं होगा, क्योंकि ये एक ही बार में चट्टान का निर्माण होता है ठंडा होने से, इसीलिए इसमें परतें नहीं पाई जाएंगी। यहाँ पे हमने एक ट्रैप, डेक्कन ट्रैप की बात की थी, उसको आप डिटेल में याद रखिएगा कि ट्रैप में और परत में क्या अंतर है। तो डेक्कन ट्रैप ज्वालामुखी वाले chapter में आपको मैंने समझा दिया था। तो इसमें लावा निर्मित होंगी, जीवाश्म नहीं पाए जाएंगे, परतें नहीं पाई जाएंगी। अब ये आग्नेय चट्टानें जो होती हैं वो दो प्रकार की हैं, यानी आग्नेय चट्टानें भी जो है वो दो प्रकार की होती हैं। एक होती हैं अम्लीय और दूसरी होती हैं बेसिक या क्षारीय। अम्लीय और बेसिक कौन सी हैं? जो कम गहराई से लावा निकलता है उसमें सिलिका की अधिकता होती है। सिलिका की अधिकता क्यों होगी? क्योंकि ऊपर क्रस्ट में सिलिका ज्यादा है, अंदर सिलिका कम है, तो जितना ऊपर से लावा निकला होगा उसमें सिलिका ज्यादा होगी और जितना गहराई से आएगा उसमें सिलिका कम होगी। तो जो ऊपर कम गहराई से लावा निकलता है उसमें सिलिका की अधिकता होती है, उनको अम्लीय आग्नेय चट्टान कहा जाता है या अम्लीय लावा होता है, इसीलिए वो अम्लीय चट्टानें भी बनती हैं। ये हल्के रंग की होती हैं और इसमें जो है सिलिका की अधिकता होने की वजह से ये चिपचिपे गाढ़े लावे से तैयार होती हैं। बेसिक जो होती हैं उनमें जो है सिलिका की कमी होती है क्योंकि वो गहराई से आई हैं, और इसमें जो है मैग्नीशियम की अधिकता होती है, इसीलिए ये काली होती हैं, ब्राउन होती हैं, गहरे रंग की होती हैं। जैसे काली मिट्टी बनती है, जो बेसिक लावा होता है उसके जो चट्टान के टूटने से काली मिट्टी बनती है। दूसरा वर्गीकरण क्या है? एक तो हमने अम्लीय और क्षारीय के आधार पे चट्टान दो प्रकार की देख ली, जो अम्लीय लावा से बनेंगी और बेसिक लावा से बनेंगी। आग्नेय चट्टान का एक प्रकार तो ये अम्लीयता के आधार पे हो गया कि अम्लीय है या बेसिक है। दूसरा जो इसका वर्गीकरण है, यानी एक प्रकार से और इसको दो भागों में बांटा गया है आग्नेय चट्टान को। एक होती है ग्रेनाइट और दूसरी होती है बेसाल्ट। जो लोग ज्वालामुखी का chapter देख चुके हैं वो ग्रेनाइट और बेसाल्ट को वहाँ पे मैंने डिटेल में आपको समझा दिया है। ग्रेनाइट कौन से होते हैं और बेसाल्ट कौन से होते हैं, वो यही है जो मैंने आपको ऊपर बताया कि ग्रेनाइट वो होते हैं जो अम्लीय चट्टान होते हैं और बेसिक वाले बेसाल्ट होते हैं। लेकिन यहाँ पे सिर्फ इतनी बात नहीं है, बात इसमें दूसरी है। वो क्या है? पृथ्वी के धरातल के ऊपर जब लावा आ जाता है, ऊपर कौन सा आएगा? जो बेसिक होगा वही ऊपर आ पाएगा क्योंकि वो पतला लावा है, वही आसानी से आ सकता है। तो जब धरातल के ऊपर जो लावा आ जाता है और ऊपर आकर के ठंडा होता है, इस क्रस्ट के ऊपर, यहाँ पर ये हमारा धरातल है, इसके ऊपर, तब उसको कहा जाता है बेसाल्ट। बेसाल्ट जैसे दक्कन का पठार जो है हमारा, वो बेसाल्ट चट्टान है। जितना भी हमारे समुद्र के नीचे जो उसका नितल है वो सब चट्टानें कौन सी हैं? बेसाल्ट हैं। और ग्रेनाइट कौन सी होती हैं? ग्रेनाइट वो होती हैं, ये बेसाल्ट हो गई, और ग्रेनाइट होती हैं जो अंदर, यहीं अंदर जम जाए धरातल के नीचे। हमने यहाँ पे पिछली क्लास को आप फिर से एक बार रिवाइज करिएगा, बैथोलिथ, फैकोलिथ, सिल, डाइक, ये सब कुछ आपको बताया था। तो वो सभी क्या होते हैं जो अंदर जम जाते हैं, उनको क्या कहा जाता है? ये होते हैं ग्रेनाइट। ग्रेनाइट कौन से होते हैं? अम्लीय लावा से बने होते हैं, ये धरातल के नीचे पाए जाते हैं। तो इस प्रकार से बेसाल्ट और ग्रेनाइट दो भागों में आग्नेय चट्टानों को बांटा गया है। यहाँ पे मैं इनका डिटेल्स नहीं दूंगा, ये पिछले लेक्चर में आपको मैं बता चुका हूँ। जब आप आंसर राइटिंग कर रहे होंगे तो आप वो सारी चीज़ें जो पिछले क्लास में हमने बताई थी चट्टान के विषय में, वो यहाँ पे आप ऐड कर लेंगे कि ग्रेनाइट कौन से होते हैं, बेसाल्ट कौन से होते हैं, उनके वहाँ पे उदाहरण भी बहुत सारे मैंने आपको बताए थे। अब एक चीज़ हमने बताई आपको कि समुद्र के नितल बेसाल्ट से बने हुए हैं, धरातल पे सब बेसाल्ट है, आग्नेय चट्टान है। तो एक क्वेश्चन यहाँ पे इस तरह से पूछा जाता है और अक्सर वहाँ पे कंफ्यूजन हो जाता है। जैसे कि प्रश्न आपसे पूछा जाए कि हमारी क्रस्ट में सबसे ज़्यादा किस प्रकार की चट्टानें हैं? तीन प्रकार की चट्टानें मैंने बताई, आग्नेय, अवसादी, आग्नेय यानी Igneous, अवसादी यानी sedimentary, इंग्लिश में भी आप याद रखेंगे sedimentary, और तीसरी metamorphic यानी कायांतरित या रूपांतरित। तो क्रस्ट में कौन सी चट्टानों की अधिकता होगी परसेंट में, सोचिए और बताइए। क्रस्ट का निर्माण सबसे ज्यादा कौन सी चट्टानों से हुआ होगा? तो अगर पूछा जा रहा है क्रस्ट का निर्माण, देखिए निर्माण दोनों प्रकार से क्वेश्चन आता है, आप कतई वहां पे भ्रम में न पड़िएगा। निर्माण में सर्वाधिक जो है वो कौन सी चट्टान होगी? सर्वाधिक आग्नेय। कितनी? 90 परसेंट, 90 से लेकर 95 परसेंट तक कह सकते हैं आप। 95 परसेंट तक आग्नेय चट्टानें होती हैं निर्माण में क्रस्ट के। लेकिन अगर प्रश्न आ जाता है कि हमारी क्रस्ट पे सर्वाधिक दृश्य चट्टान, या आप कह सकते हैं कि हमारी क्रस्ट का सबसे ज्यादा ढका हुआ भाग किस चट्टान से है, कौन सी चट्टान हमारी क्रस्ट का सर्वाधिक भाग ढके हुए है, या हमको इस धरातल पे सर्वाधिक कौन सी चट्टान दृश्य है, दिखाई पड़ती है, तो वो होगी दृश्य में कौन सी है? अवसादी। कितनी? लगभग 75 टू 80 परसेंट। अब ये कैसे है इसको समझिए। देखिए निर्माण में तो आपको भी पता है कि लावा से क्रस्ट का निर्माण हुआ तो सबसे ज़्यादा मात्रा में आग्नेय चट्टान होगी ही उसमें, चाहे वो ग्रेनाइट हो चाहे बेसाल्ट हो, इससे हमें नहीं मतलब है, लेकिन निर्माण में सबसे ज़्यादा आग्नेय चट्टान ही होगी 95 परसेंट तक। लेकिन आग्नेय चट्टान क्या वो आग्नेय रूप में ही बनी रहेगी? उसके ऊपर तमाम बल काम करेंगे, उसका अपक्षय होगा, अपरदन होगा, यानी डेनुडेशन की प्रक्रियाएं उसके ऊपर होंगी, और वो चट्टान अपने मूल रूप से परिवर्तित होकर किसमें बन जाएगी? अवसादी चट्टान में, अभी पीछे आपको बताया था। और वो अवसादी चट्टान जो है उसी चट्टान के ऊपर लेयर के रूप में बिछ जाएगी। तो अवसादी चट्टान, ये जो हमारे ग्रेनाइट और बेसाल्ट की चट्टान होती है उनको ढक लेती है, उसके नीचे है वो चट्टान, ऊपर से ढकी हुई है अवसादी चट्टान से। कितना परसेंट? 75 टू 80 परसेंट। कुछ भाग जैसे पर्वतों पर, जैसे कि पुराने जो क्षेत्र हैं, पठार या कहीं पे खुल गया एरिया, अवसादी चट्टान हट गई, नीचे से ग्रेनाइट और बेसाल्ट दिखने लगा, तो वो भाग आपको खुला हुआ दिखाई पड़ेगा। बाकी सब अवसादी चट्टान से ढका हुआ है। यहाँ तक कि जो हमारे सागरों के नितल हैं वो भी अवसादी चट्टानों से ढके हुए हैं। जैसे कि ये हमारे सागर के नितल के नीचे, ये नितल है सागर का, ये बेसाल्ट है, इसके ऊपर सागर भरा हुआ है, यहाँ पे कॉन्टिनेंट है, धरातल, महाद्वीप, यहाँ से चट्टानें टूट करके जल के साथ प्रवाहित होकर, वायु के साथ प्रवाहित होकर समुद्र में आती हैं। और यहाँ भी इस बेसाल्ट के ऊपर भी जो है अवसादी चट्टानों की लेयर बिछी हुई है। इस प्रकार से समुद्र के नितल को भी अवसादी चट्टानों ने ढक रखा है। तो दृश्य रूप में सबसे ज्यादा कौन सी हैं? अवसादी चट्टानें हैं। अब एक क्वेश्चन और पूछ लेता हूं मैं आपसे, देखते हैं आपका लॉजिक कहां तक काम कर रहा है। कौन सी चट्टानों में रंध्र या पोरस नहीं होंगी, पोरस या छिद्रयुक्त नहीं होंगी, आग्नेय नहीं होंगी या अवसादी नहीं होंगी या कौन सी नहीं होंगी? तो देखिए एक एक फैक्ट को आप रट नहीं सकते हैं, इसीलिए मैं आप कॉन्सेप्ट पे फोकस कर रहा हूं। क्वेश्चन किसी भी प्रकार से आए, अगर आप इसको विधिवत पढ़ लिए होंगे तो जो लावा निर्मित चट्टान होगी वो रंध्र विहीन होगी, उसमें छिद्र नहीं होंगे, वो मजबूत चट्टानें होंगी। उनके ऊपर रासायनिक क्रियाओं का जो परिणाम है वो कम पड़ेगा, रासायनिक क्रियाओं का प्रभाव कम पड़ेगा। वो जो टूटेंगी फूटेंगी वो ज़्यादातर यांत्रिक क्रियाओं से टूटेंगी, उनमें जो अपक्षय और अपरदन होगा वो यांत्रिक विधि से ज़्यादा होगा और रासायनिक जो प्रक्रियाएं हैं उनका प्रभाव उनके ऊपर कम होगा, क्योंकि उनमें छिद्र नहीं है, वो पोरस नहीं है। तो इस प्रकार से आग्नेय चट्टानों के विषय में इतना आप याद रखें। अब हम बात करते हैं अवसादी चट्टानें। दूसरा हमारा टाइप है अवसादी चट्टानें। अवसादी चट्टानें। तो पहला प्रश्न यह है कि अवसादी चट्टान का निर्माण कैसे हुआ? अवसादी चट्टान का निर्माण किसी भी दूसरी चट्टान से, चाहे वो metamorphic हो और चाहे वो आग्नेय हो जो पहले बनी थी, उसके टूटने से और उससे बने हुए पदार्थों के दोबारा जम जाने से, लेयर बाय लेयर जम जाने से अवसादी चट्टान का निर्माण हुआ। इसको इंग्लिश में कहते हैं sedimentary, sedimentary rock. ये कोई चट्टान है, आग्नेय चट्टान है, चाहे बेसाल्ट हो या ग्रेनाइट हो या कोई metamorphic rock है, उसके ऊपर अपक्षय और अपरदन हुआ। अपक्षय और अपरदन, ये इस पे एक अलग से chapter है डेनुडेशन का, अनाच्छादन, किस प्रकार से चट्टानों के ऊपर की लेयर का अनाच्छादन हो जाता है, डेनुडेशन हो जाता है। अपक्षय और अपरदन, अपक्षय यानी वहीं पे टूट गई चट्टान। क्यों टूटेगी भाई, किस लिए चट्टान में टूट फूट हो जाएगी? उसके कई कारण हैं। यांत्रिक कारण हो सकते हैं, यांत्रिक यानी फिजिकल, उसके ऊपर जानवर दौड़ रहे हैं, आदमी चल रहा है, इन सब प्रक्रियाओं, पेड़ टूट गया, पेड़ गिर गया, चट्टान उखड़ गई, तो इस प्रकार से अनेक प्रकार की यांत्रिक क्रियाओं से चट्टान टूटती है। रासायनिक क्रियाएं हो सकती हैं और ताप का प्रभाव हो सकता है, दाब का प्रभाव हो सकता है, अनेक प्रक्रियाएं हैं जो पूरा डेनुडेशन का पूरा एक अलग से chapter है, बहुत क्वेश्चन आते हैं वहां से भी। तो अपक्षय, और आप सिर्फ यहाँ पे अभी याद रखें कि अपक्षय और अपरदन की प्रक्रिया के फलस्वरूप चट्टानों में टूट-फूट होती है और वो अपरदित होकर के वो पदार्थ दूसरी जगह पे किसी अन्य चट्टान के ऊपर आकर के जमा हो जाते हैं और ये लेयर बाय लेयर जमा होंगे। ऐसा तो नहीं होगा कि सारी चट्टान टूट करके एक ही दिन में दूसरी जगह ट्रांसफर हो जाएगी। क्या ऐसा हो सकता है? कुछ थोड़ा-थोड़ा करके मटेरियल नदियों के माध्यम से, आप देखते होंगे, आप गंगा के मैदान में, उत्तर प्रदेश में, बिहार में रह रहे हैं, तो ये सारा जो नीचे लेयर है, चट्टान है, वो कौन सा है? वो अवसादी चट्टान है, मुलायम चट्टान है और ये बहुत मोटा है, ये बिस्तर टाइप में है, इसीलिए यहाँ पे भूकंप के झटके वगैरह कम आते हैं। प्रश्न पूछा भी गया है एक बार कि कौन सी चट्टान भूकंप को कम महसूस करेगी, अवसादी या आग्नेय? देखिए आग्नेय चट्टान तो एक पूरा बड़ा पत्थर टाइप का है, अगर एक जगह झटका लगेगा तो पूरी चट्टान झंझना जाएगी, तो इसीलिए दक्षिण भारत में जब भूकंप आएगा तो पूरा एरिया हिल जाएगा। लेकिन जो अ-, अवसादी चट्टान होगी वो तो मुलायम बारीक मटेरियल, बारीक चूर्ण से निर्मित है ना, और परत दर परत वो बिछा हुआ है। यहाँ पे अगर झटका लगा तो वो तो एडजस्टमेंट हो जाएगा ना, वो पूरा झंझनाएगा नहीं, जहाँ पे है वहीं पे एब्जॉर्ब हो जाएगा वो शॉक, वो एनर्जी वहीं एब्जॉर्ब हो जाएगी। इसीलिए हमारे यूपी में, बिहार में इधर भूकंप के कम झटके आते हैं। तो अवसादी चट्टान कैसे बनी? आग्नेय चट्टान के अपक्षय और अपरदन से जो मटेरियल बना वो दूसरी जगह आकर के लेयर बाय लेयर जम गया और उससे जो चट्टान बनी उसे कहा गया sedimentary रॉक या अवसादी चट्टान या परतदार चट्टान। इसका दूसरा नाम क्या है? परतदार। सबसे पहले यही चीज देख लें, परतदार चट्टान। परतें कैसी बनी ये आप समझ गए। दूसरी चीज, ये मुलायम होगी क्योंकि ये बारीक चूर्ण से निर्मित है। पोरस होगी यानी छिद्र युक्त होगी। सबसे मेन पॉइंट है इसमें जीवाश्म पाए जाएंगे। आग्नेय चट्टान में जीवाश्म नहीं पाए जाते हैं, इसमें जो है जीवाश्म पाए जाएंगे, जीवाश्म उपस्थित हैं। क्यों? क्योंकि ये चट्टान जब निर्मित हो रही है तब तक वहां पे जीव जंतुओं का जो है जीवन पनप चुका है, वनस्पति उग चुकी है, तो वो इन चट्टानों की लेयर के बीच में दबती जाएगी। जैसे कि कहीं पे आपका बागान है कोई और वहाँ पे लैंड स्लाइडिंग हो गया, बहुत सारी चट्टानें टूट करके आ गई और वो सब उसके नीचे दब गया, तो वो क्या होगा, उसी लेयर्स के बीच में वो पेड़ पौधे जीव जंतु सब दबते चले जाएंगे। बाढ़ आ जाती है, बहुत मोटी मोटी लेयर बालू और नदियों के द्वारा ढोई गई मिट्टी जम जाती है और उसमें मरे हुए जीव जंतु, छोटे पेड़ पौधे सब उसी में दफन हो जाते हैं और वो जीवाश्म बन जाते हैं। तो इसमें जीवाश्म पाया जाएगा।
चौथी चीज है, अवसादी चट्टानों में पाया जाता है कोयला और पेट्रोलियम। क्यों पाया जाता है? आग्नेय चट्टानों में क्यों नहीं पाया जाता है? आग्नेय चट्टानों में खनिज तत्व पाए जाते हैं, क्योंकि वो लावा से निकले हैं और वो अंदर से जो खनिज हैं वो सभी तत्व उसमें उपस्थित होते हैं। यहाँ पे कोयला और पेट्रोलियम पाया जाएगा क्योंकि ये जीवाश्मों से बनते हैं और आग्नेय चट्टानों में जीवाश्म होते नहीं हैं। यहाँ पे जो जीवाश्म दब गए, जो वनस्पतियां दब गई, जो जीव जंतु दब गए, उन्हीं की रासायनिक प्रक्रियाओं से जो कोयला है वो बनता है और उन्हीं से पेट्रोलियम का जन्म होता है। तो कोयला और पेट्रोलियम कौन सी चट्टानों में पाया जाएगा? अवसादी sedimentary चट्टानों में ही पाया जाएगा। ये प्रश्न भी बहुत इंपॉर्टेंट है। तो इस प्रकार से अवसादी चट्टानों के ये कुछ गुण हैं। अब इसके कुछ उदाहरण हैं, जैसे कि आग्नेय चट्टानों में आपने देखा ग्रेनाइट और बेसाल्ट, दो उदाहरण मैंने आपको बताए। यहाँ अवसादी चट्टानों के कुछ उदाहरण आप जान लीजिए, क्योंकि वो पूछा जाता है क्वेश्चन, चट्टान का नाम आपको दिया जाता है और पूछा जाता है किस प्रकार की चट्टान है, और जब आप राइटिंग कर रहे होंगे आंसर तब भी आपको अवसादी चट्टान में लिखना भी होता है। तो यहाँ पे कुछ एग्जाम्पल्स दे रहे हैं। एग्जाम्पल जैसे कि चीका। चीका क्या है? बहुत बारीक जो कण होते हैं उनसे मिलकर के बनती है चीका। जैसे कि चट्टान टूटी तो उसमें सबसे पहले जो बारीक कण होंगे वो अपरदित होकर लेयर उनकी बिछेगी, तो बारीक कणों से निर्मित होती है चीका, चीका मिट्टी। तो ये चीका। दूसरी चीज एक होता है सेल। ये कुछ दूसरे प्रकार की चट्टान है, इसमें चीका और बालू मिक्स होता है। एक होता है बालू का पत्थर या बालू का पत्थर या सैंडस्टोन, सैंड स्टोन ये भी अवसादी चट्टान है, sedimentary है बालू का पत्थर। भवन निर्माण जो होते हैं, जैसे कि हम देखते हैं लाल किला किसी से बना है, बालू का पत्थर से कौन कौन सी बिल्डिंगें बनी हैं, ताजमहल संगमरमर से बना है। तो इस प्रकार से आपसे और भी चीज़ें पूछी जाती हैं, कौन सी चट्टान से निर्मित है। तो बालू का पत्थर से भी कौन से भवन बने हैं, आप ये सर्च करिएगा, कमेंट बॉक्स में बनाइए, बताइएगा हमें कि कौन कौन सी ऐतिहासिक इमारतें आप जानते हैं जो बालू का पत्थर से निर्मित हैं। बालू का पत्थर भवन निर्माण के लिए जो पत्थर होते हैं सब अवसादी चट्टानों में पाए जाते हैं। सैंडस्टोन हो गया, कोयला, कोयला भी एक अवसादी चट्टान ही है, कोयला है। लाइमस्टोन या चूना पत्थर, चूना पत्थर। कोयला किससे बना है? वनस्पतियों से बना है। चूना पत्थर किससे बना है? जीव जंतुओं के, यानी कैल्शियम से बना है वो। चूना पत्थर जो होता है वो हड्डियों से निर्मित है। जो जीव रहे होंगे पुरातन काल में, वो जमीन के अंदर दफन हो गए, चट्टानों की लेयर में पहुंच गए और उससे कैल्शियम बना और उसी कैल्शियम से चूना पत्थर का निर्माण हुआ। चाक, चाक बने और चाक बना। जिप्सम, जिप्सम है, डोलोमाइट है। ये सभी उदाहरण आप याद रखेंगे, ये सब पूछे भी जाते हैं। डोलोमाइट है, जिप्सम है, डोलोमाइट है और साल्ट है, नमक। साल्ट वाली चट्टानें भी अवसादी चट्टानें, ये भी प्रश्न पूछा जाता है अक्सर। साल्ट को लोग समझ नहीं पाते हैं साल्ट क्या है। तो जो साल्ट की चट्टानें होती हैं, देखो एक साल्ट तो समुद्र से निकाला जाता है वो है, एक साल्ट जो है वो जमीन में चट्टान के रूप में भी पाया जाता है, जैसे कि आप काला नमक, सेंधा नमक ये सब देखते हैं तो ये सब चट्टानों से निकलता है। तो वो साल्ट भी अवसादी चट्टान है। डोलोमाइट है, जिप्सम है, जिप्सम यानी C S O four, C A S O four into H two O, two H two O. Dolomite क्या है? C A C O three and C A M G three, calcium carbonate और magnesium carbonate, M G C O three, M G C O three, calcium carbonate और मैग्नीशियम कार्बोनेट, डोलोमाइट, जिप्सम, चाक। चाक को आपने देखा होगा, खड़िया जिसको बोलते हैं चाक, वो भी जो है अवसादी चट्टान है। चूना पत्थर या लाइम स्टोन, इसको बोलते हैं लाइम स्टोन, ये आप नोट भी कर लें। चीका, सेल, बालू का पत्थर, कोयला, चूना पत्थर, चाक, जिप्सम, डोलोमाइट, साल्ट और लोयस। एक और नाम याद रखें, लोयस। लोयस भी आप नोट डाउन कर लें। लोयस क्या है? बालू उड़ा के जो एक स्थान से वायु के द्वारा बालू जैसे कण होते हैं, जैसे चट्टान टूटी और बहुत छोटे बारीक कण होंगे बालू जैसे, उनको उड़ा करके ले गई वायु और कहीं पे जमा कर दिया, उससे परत दर परत एक चट्टान का निर्माण हो जाएगा और उसे क्या कहेंगे? लोयस। लोयस को पूछा जाता है कि लोयस के जो पठार हैं, जैसे चाइना में है लोयस का पठार या अन्य किसी स्थान पे जहां भी जमा कर देगी वायु ले जा करके, तो लोयस जो है वायु द्वारा लाए गए कणों से निक्षेपित होने से बनता है लोयस पठार। तो इस प्रकार से ये कुछ उदाहरण हैं, इतने आप जरूर याद रखें, बाकी हैं बहुत से लेकिन आप इतने जरूर याद रखें।
हमने उसमें आग्नेय चट्टान में दो उदाहरण देखे थे, ग्रेनाइट और बेसाल्ट। यहाँ पे हमने तमाम सारे उदाहरण देख लिए, क्योंकि आग्नेय चट्टानों के अपरदन से अलग अलग प्रकार के अलग अलग कंडीशंस में यांत्रिक अपक्षय से बनेंगी तो कुछ और बनेंगी। जैसे एक और है यांत्रिक अपक्षय से जैसे बन गया गोलाश्म या कांग्लोमरेट। कांग्लोमरेट ये क्या होते हैं? छोटे छोटे पत्थर लुढ़क करके एक जगह इकट्ठा होकर चट्टान बना दिया, तो गोलाश्म गोल गोल पत्थर होते हैं, कांग्लोमरेट बन जाता है, वो भी एक चट्टान है। इसको आप कोयला के अथवा में न समझिएगा, ये अलग है। गोलाश्म, चीका, सेल, बालुका पत्थर, कोयला, गोलाश्म या कांग्लोमरेट, चूना पत्थर, चाक, जिप्सम, डोलोमाइट, साल्ट, लोयस, ये सभी क्या हैं? अवसादी चट्टानें हैं। तो अब अवसादी चट्टानों के एग्जाम्पल हमने जान लिए, इनके लक्षण हमने जान लिए कि इसमें जो है जीवाश्म पाए जाते हैं, कोयला पाया जाता है, पेट्रोलियम पाया जाता है, ये परतदार होते हैं। ये सभी आप चीज़ें याद रखेंगे। अब हम तीसरे प्रकार की बात कर लेते हैं, कायांतरित चट्टानें। तीसरे हमारे कौन से हैं? कायांतरित या metamorphic rocks. Metamorphic rocks कायांतरित यानी उनका रूप बदल गया है, वो किसी अन्य चट्टान से ताप, दाब और रासायनिक क्रियाओं के फलस्वरूप निर्मित हुई हैं। आग्नेय चट्टान से भी बन सकती हैं और अवसादी चट्टान से भी बन सकती हैं, और कायांतरित चट्टान का पुनः कायांतरण भी हो सकता है, उनको कायांतरित कायांतरित चट्टान बोला जाता है। तो इसमें ज़्यादा कुछ आपको लिखने के लिए लक्षण नहीं है। सबसे पहला पॉइंट तो यही है कि किसी भी अन्य चट्टान, ये आग्नेय से भी बन सकती हैं, आग्नेय या अवसादी या कायांतरित, यानी कोई कायांतरित चट्टान भी पहले हो और इनके द्वारा एक नई चट्टान का निर्माण हो जाए, नई चट्टान, तो उसको क्या कहेंगे? कायांतरित। चाहे वो आग्नेय से नई चट्टान बने तो उसे कायांतरित चट्टान कहा जाएगा, अवसादी से बनेगी तब भी कायांतरित चट्टान कहा जाएगा। पहले से कोई कायांतरित चट्टान है उसका फिर से कायांतरण हो गया, यानी वो दोबारा फिर से कायांतरित हो गई, तब भी एक नई कायांतरित चट्टान बन जाएगी। तो कौन कौन सी चट्टान कायांतरित होकर किन रूप में परिवर्तन हो जाता है, ये प्रश्न बनता है इंपॉर्टेंट, और वहां से पूछे भी जाते हैं प्रश्न, और विभिन्न प्रतियोगी परीक्षाओं में आप देखते ही रहते होंगे बहुत सारे प्रश्न पूछे भी गए हैं, तो उनको हम एक लिस्ट के द्वारा जान लेते हैं। इतना आप समझ गए कायांतरित चट्टान है क्या। आप अगर लिखने को चाहें तो ऐसे लिख सकते हैं कि आग्नेय अवसादी या कायांतरित चट्टानों के ऊपर जब ताप एवं दाब या किसी अन्य रासायनिक क्रियाओं के प्रभाव होते हैं तो उसके द्वारा उन चट्टानों का रूप बदल जाता है और एक नई चट्टान का निर्माण हो जाता है जिसको कायांतरित या metamorphic rock कहा जाता है। तो इसमें कौन सी चट्टान किस रूप में बदलेगी उसको अलग-अलग नाम दिए गए हैं। ये चीज आपको याद रखनी है कि कौन सी चट्टान किस रूप में बदलेगी। तो देखिए कुछ आग्नेय चट्टानों के हम उदाहरण लिखते हैं। आग्नेय चट्टान कौन सी होती है? जैसे ग्रेनाइट, बेसाल्ट या एक ग्रैबो होती है। आग्नेय चट्टानें हैं, इनका रूप बदल जाए तो क्या बनेगा, यही प्रश्न पूछा जाता है। कभी-कभी मैचिंग करने को दे दिया जाता है, कभी-कभी सीधे पूछ लेते हैं क्या बनेगा। तो ग्रेनाइट चट्टान का जब रूपांतरण हो जाता है तो बनता है नीस। चट्टान को क्या बोलते हैं? नीस। जब बेसाल्ट चट्टान का रूप परिवर्तित होता है तो बनता है सिस्ट, और ग्रेबो से बनता है सर्पेंटाइन। सर्पेंटाइन। बस आपको यही प्रश्न याद रखने हैं कि आग्नेय चट्टानों में से ग्रेनाइट बनेगा नीस में, बेसाल्ट बनेगा सिस्ट में और ग्रेबो बनेगा सर्पेंटाइन। अब अगर अवसादी चट्टानें हैं, अवसादी चट्टानें, अवसादी में कौन कौन सी हैं, कुछ प्रमुख हम ले लेते हैं, जैसे कि बालुका पत्थर। बालुका पत्थर, बालुका पत्थर किसमें तब्दील हो जाएगा? बालुका पत्थर रूपांतरित होकर बनेगा क्वार्टजाइट। क्वार्टजाइट, बालुका पत्थर से क्वार्टजाइट बन जाएगा। चूना पत्थर, ये सभी मैं पीछे भी बता चुका हूं ना, चूना पत्थर, चूना पत्थर से बनेगा संगमरमर। संगमरमर एक और से बनेगा चाक से और डोलोमाइट से, डोलोमाइट, इससे भी क्या बनेगा? संगमरमर। चाक और डोलोमाइट से भी संगमरमर बनेगा, बालू का पत्थर से क्वार्टजाइट बनेगा। जो कोयला है, कोयला से ग्रेफाइट बन सकता है, ग्रेफाइट, ये कोयला से ग्रेफाइट बन सकता है। और कोयले के कई रूप होते हैं। देखिए कोयला कई प्रकार का होता है, एंथ्रेसाइट, लिग्नाइट, बिटुमिनस और पीट। ये जब हम कोयला के विषय में पेट्रोलियम और कोयला पे chapter पढ़ेंगे इंडियन geography में भी, तब हम बात करेंगे कोयला में सबसे अच्छा कोयला कौन सा होता है। क्वेश्चन भी आता है एंथ्रेसाइट। एंथ्रेसाइट जो होता है वो सबसे अच्छा कोयला होता है। तो कोयले के अंदर के रूपांतरण में आप कई स्टेप हैं, जैसे पीट है, पीट कोयला सबसे निम्न स्तर का कोयला कहा जाता है। तो पीट जब कायांतरित होगा तो अपने से उच्च स्तर का कोयला बन जाएगा, यानी जैसे बिटुमिनस बन जाएगा या लिग्नाइट बन जाएगा। और ये बिटुमिनस और लिग्नाइट जो है वो ग्रेफाइट में बन सकते हैं और एंथ्रेसाइट कोयला में बन सकते हैं। इसी प्रकार से कोयले का ग्रेफाइट में भी रूपांतरण हो जाता है। और अगर कोई निम्न स्तर का कोयला है जैसे पीट है तो पीट से उसके उच्च स्तर का कोयला भी बन सकता है, तो वो भी है। और अवसादी चट्टान में एक दो उदाहरण हम देख लेते हैं, जैसे बालू का पत्थर से क्वार्ट्जाइट हो गया, चूना पत्थर से संगमरमर हो गया, चाक डोलोमाइट से संगमरमर हो गया, कोयला से ग्रेफाइट हो गया। जैसे कि बिटुमिनस से बिटुमिनस कोयला, तो उससे क्या बन जाएगा, एंथ्रासाइट कोयला, एंथ्रासाइट कोयला, यानी अपने से अच्छा कोयला बन जाएगा। वो बिटुमिनस है, निम्न स्तर का कोयला था, उससे अच्छा कोयला बन गया एंथ्रासाइट। एक और उदाहरण देख लें, जैसे सेल, इसी में एक उदाहरण हमने सेल भी बताया था ना, सेल से बन जाएगा स्लेट, सेल से क्या बन जाएगा, स्लेट। तो बस इतने मेन मेन आप याद रखें, बालू का पत्थर से जो है क्वार्ट्जाइट, चूना पत्थर संगमरमर और चाक डोलोमाइट संगमरमर। कोयला जो है वो ग्रेफाइट, जो निम्न स्तर का कोयला होगा उसी से ग्रेफाइट बन जाएगा, और कभी निम्न स्तर का कोयला उच्च स्तर का कोयला में भी तब्दील हो जाएगा, सेल से स्लेट बन जाएगा। अब हम देख लेते हैं कि ये सभी क्या कहलाएंगे, ये सभी कहलाएंगी रूपांतरित चट्टानें, जो किसी पुरानी चट्टान के रूपांतरण से बन रही हैं। अब कुछ चट्टानें पहले से ही रूपांतरित हैं, तो रूपांतरित चट्टानों का भी पुनः रूपांतरण हो सकता है, जिससे एक नई चट्टान का निर्माण हो सकता है। जैसे कि स्लेट है, यानी अब रूपांतरित चट्टान का हम देखेंगे, पहले से रूपांतरित है और इससे पुनः रूपांतरित हो जाएगा, रूपांतरित चट्टान बनेगी।
रूपांतरित से एक बार फिर से रूपांतरित होकर क्या बनेगा, तो इनमें से कोई चट्टान जैसे कि स्लेट, स्लेट एक रूपांतरित चट्टान है, किससे बनी थी? सेल से बनी थी। सेल एक अवसादी चट्टान थी, अवसादी चट्टान से स्लेट बनी थी। तो स्लेट क्या है? स्लेट रूपांतरित चट्टान है। इस रूपांतरित चट्टान से बनेगा फाइलाइट। इसका जब पुनः निर्माण, पुनः जो है रूपांतरण हो जाएगा तो फाइलाइट बनेगी, और फाइलाइट का फिर से हो जाएगा, अगर फाइलाइट है तो उससे बन जाएगी सिस्ट। यहाँ पर हम देख रहे थे बेसाल्ट से भी सिस्ट बनता है। तो यहाँ पे स्लेट, स्लेट किससे बनी थी? सेल से। सेल से स्लेट और स्लेट बन जाता है सिस्ट में फाइनली। तो इस प्रकार से हमने आग्नेय चट्टान, अवसादी चट्टान और रूपांतरित चट्टानों के विषय में जाना। आशा है ये लेक्चर आपको अच्छे तरीके से समझ में आ गया होगा। जल्दी ही मिलते हैं एक नई क्लास में। धन्यवाद।